Hello viewers, welcome to self I Q zone. BA BSc और BCom के पार्ट टू के वैसे स्टूडेंट जिनका एग्ज़ाम जनवरी के पहले सप्ताह से स्टार्ट हो गया था, उनके रिजल्ट्स को लेकर एक नई अपडेट आई है। तो क्या है वो अपडेट और रिज़ल्ट कब आएंगे, प्रैक्टिकल कब होंगे, इन सब चीज़ों पर हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें। इस पेपर कटआउट से आपकी सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। BNMU में स्नातक पार्ट टू के मूल्यांकन की तैयारी तेज। बीएन मंडल विश्वविद्यालय में विलंब से चल रहे सत्र को पटरी पर लाने की तैयारी तेज कर दी गई है। राजभवन के आदेश के अनुसार विश्वविद्यालय की लंबित परीक्षाएं संचालित कर उसके कॉपी का मूल्यांकन जल्द कराने की तैयारी चल रही है। कोरोना संक्रमण को लेकर स्नातक स्तर के पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री 2020 का सत्र काफ़ी विलंब हो चुका है। विलंब हो चुके सत्र को नियमित करने पार्ट टू और पार्ट थ्री की परीक्षा हो चुकी है। सत्र को नियमित करने को लेकर के इसीलिए पार्ट टू और पार्ट थ्री के जो स्टूडेंट्स थे 2020 के, उनके एग्जाम्स हो चुके हैं, जबकि पार्ट वन की एक पेपर की परीक्षा अभी बाकी है। विश्वविद्यालय के स्नातक पार्ट थर्ड 2020 की कॉपी का जो मूल्यांकन कार्य है संपन्न होने के बाद 2000 पार्ट थर्ड के जो स्टूडेंट हैं उनके कॉपियों का जो मूल्यांकन होगा, इसके बाद पार्ट टू 2020 का मूल्यांकन कार्य आरंभ किया जाएगा। तो अभी पार्ट थ्री के कॉपियों की जो है मूल्यांकन चल रही है। ये सारे कॉपी जब मूल्यांकित हो जाएंगे तब पार्ट टू के जितने भी कॉपीज़ हैं उनका मूल्यांकन कार्य चालू होगा। तो कॉपी का मूल्यांकन जल्द से जल्द हो सके इसके लिए विश्वविद्यालय ने दो मूल्यांकन केंद्र बनाया है। मधेपुरा और सुपौल जिले के अंतर्गत सभी कॉलेजों के छात्रों की कॉपी का मूल्यांकन विवि के नॉर्थ कैंपर कैंपस स्थित परीक्षा भवन में होगा, जबकि सहरसा जिले के कॉलेज के छात्रों की कॉपी मूल्यांकन कार्य S N S R K S college Saharsa में किया जाएगा। मूल्यांकन कार्य शुरू करने के लिए तैयारी शुरू हो गई है। परीक्षकों का योगदान लेना शुरू कर दिया गया है। मूल्यांकन केंद्र से प्राप्त जानकारी के अनुसार मूल्यांकन कार्य शीघ्र ही शुरू कर दिया जाएगा। लगभग पच्चीस हज़ार छात्रों ने दी परीक्षा। स्नातक पार्ट।
परीक्षाफल प्रकाशित करने के लिए तैयारी कर रही है। परीक्षा नियंत्रक ने बताया कि सत्र को नियमित करने के लिए जल्द से जल्द परीक्षाफल प्रकाशित करने का प्रयास किया जा रहा है। सत्र की अनियमितता को लेकर के परीक्षा नियंत्रक से मिले छात्र राजद नेता। तो BNMU के विभिन्न समस्याओं के समाधान को लेकर छात्र राजद के कार्यकर्ताओं ने परीक्षा नियंत्रण नियंत्रण को मांग पत्र सौंपा। छात्रों ने कहा कि विश्वविद्यालय में परीक्षा परिणाम जल्द नहीं आने के कारण सत्र नियमित नहीं हो पा रहा है। विश्वविद्यालय में संपन्न हो चुके परीक्षा, जिसमें बीसीए, बीएड और स्नातक परीक्षा शामिल है, उसका रिजल्ट अविलंब प्रकाशित किया जाए। तो सारी प्रक्रियाएं अभी तेज़ हो चुकी हैं। तो सबसे पहले तो आप यह जान लें कि अभी तो पार्ट थ्री के जो है कॉपियों की मूल्यांकन नहीं हुई है, वो समाप्त होंगे तब आपके जो है पार्ट टू के कॉपियों की मूल्यांकन कार्य वो आरंभ किया जाएगा। और यह तो मुझे याद नहीं आ रहा है कि आप लोगों के प्रैक्टिकल्स हुए हैं या नहीं। यदि नहीं हुए तो कृपया इसकी जानकारी हमें भी दें कमेंट बॉक्स में, और यदि नहीं हुए तो इसके लिए भी आप लोगों को एक अलग डेट दिया जाएगा। और फ़िलहाल तो अभी पार्ट थ्री के जो स्टूडेंट्स हैं उनको प्रैक्टिकल की तारीख दी गई है, तेरह तारीख से उनका प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम है। तो हो सकता है यदि आपका नहीं हुआ है तो इसके बाद आपका भी जो है प्रैक्टिकल के लिए आपका भी एक डेट निकाला जाए और कॉपियों की मूल्यांकन होगी। तो तकरीबन इसमें आपको मार्च, पूरा मार्च इसमें आपका जा सकता है। तो आप अपने रिजल्ट्स को लेकर जो उम्मीद रखेंगे तो वो आप मार्च के लास्ट वीक में रख सकते हैं या अप्रैल अप्रैल के दूसरे सप्ताह के आसपास आपके रिजल्ट्स आ जाएंगे, यदि ये सारी प्रक्रियाएं लगातार रहीं तो। और हाँ, यदि आपको इस पर कोई विशेष जानकारी चाहिए तो इन सारी चीज़ों को लेकर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, आप वहां जाकर इसे खुद से भी पढ़ सकते हैं। तो चलिए इसी तरह के किसी और वीडियो के साथ मिलते हैं। Till then stay tuned, stay safe.